महिलाएं संदेश खाली की हो, मणिपुर की या फिर उत्तराखंड की, सभी का सम्मान बराबर होता है। लेकिन यदि मणिपुर की महिलाओं को निर्वस्त्र करने के मामले में मौन साधने वाले, अंकिता भंडारी हत्याकांड की निंदा तक न करने वाले संदेश खाली की घटना को लेकर शोर मचाने लगे तो हमें समझ जाना चाहिए कि इनका मकसद महिलाओं का सम्मान नहीं बल्कि कुछ और है। इन मुद्दों पर इस वीडियो में बात करेंगे। अंकिता भंडारी की लड़ाई लड़ रहे आशुतोष नेगी की गिरफ्तारी पर भी बात होगी और इंडिया अलायंस व सिविल सोसाइटी के प्रतिनिधिमंडल ने मुख्य सचिव और डीजीपी से मिलकर क्या कहा, इस बारे में भी जानकारी लेंगे। नमस्कार, आप देख रहे हैं बात बोलेगी। मेरा नाम है त्रिलोचन भट्ट और मैं करता हूं सरकार की नहीं सरोकारों की बात। मीडिया से जन सरोकार गायब हो तो मेरे जैसे पत्रकारों का फर्ज है कि जितना संभव हो जन मुद्दों पर बात करने का प्रयास करें। इस प्रयास में मुझे आपकी मदद चाहिए। आप वीडियो अंत तक देखकर लाइक, कमेंट और शेयर कर मेरी मदद कर सकते हैं। यूट्यूब पर आप वीडियो के नीचे ज्वाइन बटन पर जाकर या सुपर थैंक्स पर जाकर मेरा आर्थिक सहयोग कर सकते हैं। मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और फेसबुक पेज फॉलो करें। सबसे पहले बात करें आशुतोष नेगी की गिरफ्तारी की। पत्रकार आशुतोष नेगी अंकिता भंडारी हत्याकांड को लेकर चर्चाओं में आए। वे इस मुद्दे पर लगातार लड़ते रहे। मामले की सीबीआई जांच करवाने को लेकर अंकिता के माता-पिता को लेकर हाई कोर्ट तक पहुंचे। कहना न होगा कि अंकिता को न्याय दिलाने की लड़ाई में आशुतोष नेगी की भूमिका बेहद महत्वपूर्ण रही है। पिछले आठ दिनों से वे श्रीनगर में अंकिता के माता-पिता और कुछ अन्य लोगों के साथ धरना दे रहे थे। कल यानी 5 मार्च को पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया। पुलिसकर्मियों द्वारा उनके साथ धक्का मुक्की करने का एक वीडियो भी वायरल हो रहा है। हालांकि आशुतोष नेगी की गिरफ्तारी एससी एसटी के तहत दर्ज एक मामले में हुई है। यह मामला राजेश कोहली नामक एक व्यक्ति ने 28 जुलाई 2022 को दर्ज करवाया था। अंकिता की हत्या सितंबर 2022 में हुई थी, यानी कि इस मामले का अंकिता हत्याकांड से कोई लेना देना नहीं है। लेकिन फिर भी कुछ सवाल हैं जो सत्ता से और पुलिस से पूछे जाने चाहिए। गिरफ्तारी की टाइमिंग को लेकर पहला सवाल उठता है। करीब पौने दो साल पहले दर्ज मुकदमे में गिरफ्तारी ऐसे समय क्यों की गई जब आशुतोष राज्य के एक बड़े मसले को लेकर धरना दे रहे थे। इस तरह से की गई गिरफ्तारी यह संदेश तो देती ही है कि अंकिता हत्याकांड को लेकर दिया जा रहा यह धरना लोकसभा चुनाव से ठीक पहले सत्ताधारी पार्टी की किरकिरी कर रहा था, इसलिए धरने का नेतृत्व कर रहे आशुतोष को उठा लिया गया। एक तरफा बात करने का आरोप न लगे, इसलिए मैं चाहता हूं कि आशुतोष नेगी के खिलाफ एससी एसटी एक्ट में मुकदमा दर्ज करवाने वाले राजेश कोहली की बात भी जरूर सुन ली जाए। उन्होंने इस गिरफ्तारी के बाद एक वीडियो सोशल मीडिया पर जारी किया है, सुनिए।
उत्तराखंड पुलिस, पौड़ी गढ़वाल पुलिस का हार्दिक धन्यवाद, जो उन्होंने अट्ठाईस सात दो हज़ार बाईस की मेरी शिकायत पे कार्रवाई की और अभी तक वर्तमान में दो आरोपियों को पकड़ लिया और अभी और आरोपी भी पकड़े जाएंगे। लेकिन मैं राजनीतिक पार्टी और जो अन्य संगठन हैं उन संगठनों से ये कहना चाहता हूँ कि मेरी जो शिकायत है अट्ठाईस दो, अट्ठाईस सात दो हज़ार बाईस की है और आप सूचना अधिकार से भी की जानकारी ले सकते हैं, चाहे आप जिलाधिकारी कार्यालय पौड़ी से लें या एसएसपी कार्यालय पौड़ी से लें। 112 में मैंने उस दिन कॉल की थी, उसकी भी आप सूचना अधिकार में जानकारी ले सकते हैं। तो आप ये क्या कर रहे हैं कि आशुतोष नेगी जी इस मुद्दे को भटकाने के लिए वो अब इस शिकायत को दू, दूसरी तरफ ले जा रहे हैं। वो कह रहे हैं कि ये फर्जी शिकायत है और ये राजा कोहली फर्जी है। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि उत्तराखंड के शासनादेश में मुझे अनुसूचित जाति शिल्पकार जाति का प्रमाण पत्र मिला है और जो पौड़ी तहसील से जारी किया गया है, जो एकदम वैध है। इसमें बंदोबस्त, हॉल बंदोबस्त, पौल बंदोबस्त, उसमें सारे मेरे मेरे पूर्वजों की जाति का उल्लेख है। तो ये लोग क्या कर रहे हैं कि इस मुद्दे को भड़काना भटकाना चाहते हैं।
दूसरी खबर, 5 मार्च को ही एबीवीपी ने संदेश खाली की महिलाओं को न्याय दिलाने के लिए देहरादून में प्रदर्शन किया। बिल्कुल इस तरह की घटनाओं का विरोध किया जाना चाहिए, लेकिन प्रदर्शन करने वाले इस संगठन और इनकी पार्टी से यह सवाल पूछा ही जाना चाहिए कि मणिपुर में निर्वस्त्र की गई महिलाओं का सम्मान क्या संदेश खाली की महिलाओं के सम्मान से कम था? यह भी पूछा जाना चाहिए कि उत्तराखंड की अंकिता भंडारी को न्याय दिलाने के लिए किए गए तमाम आंदोलनों में हिस्सा लेने की इन लोगों ने क्यों जरूरत नहीं समझी। उत्तराखंड के लोगों को इस बात पर जरूर गौर करना होगा कि पहाड़ की बेटी के लिए एक शब्द तक मुंह से न निकालने वाले लोगों को आखिरकार संदेश खाली की महिलाओं के सम्मान की इतनी चिंता कैसे हो गई। साफ है कि इन लोगों का महिला सम्मान से कोई लेना देना नहीं है। वे इस तरह के हथकंडे अपनाकर सिर्फ अपना राजनीतिक स्वार्थ सिद्ध करने की कोशिश कर रहे हैं।
एक घटना 5 मार्च को उत्तरकाशी जिले के बड़कोट में भी हुई। यहां मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी का रोड शो चल रहा था। इस दौरान एक मकान की छत पर चढ़कर कुछ लोगों ने बैनर लहराते हुए पुष्कर धामी गो बैक, अंकिता को न्याय दो और भू कानून लागू करो के नारे लगाने शुरू कर दिए। पुलिसकर्मियों ने आनन फानन में छत पर चढ़कर उनके हाथों से बैनर छीन लिए और उन्हें वहां से हटा दिया। मुख्यमंत्री के इस रोड शो और इससे संबंधित खबरें कई पन्नों तक फैलाने वाले अखबारों ने इस घटना को लेकर एक लाइन भी नहीं लिखी, खासकर उस अखबार ने जो मेरे घर आता है। घटना का वीडियो आप भी देखिए। आज यानी 6 मार्च को राज्य में हो रही घटनाओं को लेकर इंडिया अलायंस से जुड़े राजनीतिक दलों और सिविल सोसाइटी के लोगों ने मुख्य सचिव राधा रतूड़ी और पुलिस महानिदेशक अभिनव कुमार से मुलाकात कर उन्हें ज्ञापन सौंपे। प्रतिनिधिमंडल में कांग्रेस के शीशपाल बिष्ट, सीपीएम के सुरेंद्र सजवान, सीपीआई के समर भंडारी, आम आदमी पार्टी की उमा सिसोदिया, उत्तराखंड इंसानियत मंच की कमला पंत, उत्तराखंड महिला मंच की निर्मला बिष्ट और चेतना आंदोलन के शंकर गोपाल मौजूद थे। सिविल सोसाइटी के एक सदस्य के रूप में मैं भी इस प्रतिनिधिमंडल के साथ मौजूद था। प्रतिनिधिमंडल ने दोनों अधिकारियों के साथ बातचीत में मुख्य रूप से हल्द्वानी के बनभूलपुरा का मामला उठाया और वहां निर्दोष लोगों से ज्यादती करने की बात कही। समुदाय विशेष के लोगों को दुकानें न खोलने देने की भी शिकायत की। आशुतोष नेगी की गिरफ्तारी के तरीके को लेकर भी प्रतिनिधिमंडल ने सवाल उठाया और कहा कि जिन पुलिस कर्मियों ने आशुतोष नेगी को गिरफ्तार किया उनकी नेम प्लेट नहीं थी और गिरफ्तारी की सूचना उनके परिवार और परिजनों को नहीं दी गई। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। आपने वीडियो अंत तक देखा, आभार।
अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं किया है तो कर दीजिए। पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटी दबाकर ऑल कर दीजिए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए।